मद्धी प्रदेश में बिजली कमपनियों के 12,578 करोड रुपए बकाया है ये राशी वसूल ली जाए तो 5 साल तक बिजली के दाम नहीं बढ़ाने पड़ेंगे इधर व्यवस्था सुधारने के लिए बिजली कमपनियों को संसाधन के साथ मेन पावर की जरूरत है लेकिन कमिया पूरी करने में बकाय की राशी का हवाला देकर हीला हवाली की जाती है और खाम्याजा आम उपभोगताओं को भुगतना पड़ रहा है मद्धी प्रदेश में जब भी बिजली के महेंगे दाम को लेकर सवाल उठता है तो बिजली कमपनियों के घाटे का हवाला दिया जाता है लेकिन आपको जानकर हैनानी होगी कि बिजली कमपनियों का 12,578 करोड रुपए बकाया है अगर ये राशी वसूल ली जाए तो कोई घाटा नहीं रहेगा इतना ही नहीं अगले 5 साल तक बिजली के दाम बढ़ाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन बिजली कमपनियों वसूली के जहमत नहीं उठा रही है प्रदेश के करीब 70 लाग बिजली उपभुगता बकाया राशी नहीं दे रहे है जिसका खामियाजा बाकी के एक करोड 66 लाग उठाना पड़ रहा है उठ्जा मंत्री का कहना है कि इस संबंद में सिएम शिवरात सिंग से बात की जाएगी सवाल ये है कि आखिर बिजली कमपनिया बकाया राशी क्यों नहीं वसूल पा रही है इसके पीछे सबसे बड़ा कारण राजनीतिक दबाव है बड़े बकायदारों पर वसूली करने में राजनीतिक रसीद आड़े आ जाती है तो कई जगह लड़ाई, जगडे और मार पीठ हो जाती है जिससे मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है करोडों का बकाया और वसूली में बिजली कंपनियों की उदासीनता का खामियाजा उन उपभोगताओं को उठाना पड़ रहा है जो इमानदारी से अपने हिस्से की अदाइगी कर रहे हैं ऐसे में सरकार को इस मामले को कंपीरता से लेकर उचित कदम उठाने की जरूरत है